इसमें I3S प्रोपरली वर्क नहीं कर पा रहा है मतला आइडल स्टॉप स्टार्ट सिस्टम जो है इससे ये बंद नहीं हो रही है बाइक बंद हो जा रही है I3S की वज़े से तो हम क्लेच जैसे ही दवाते हैं तो क्लेच दवाने पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो के देए जो आपका चालान तो नहीं होगा पीछे जो ये रेड लाइट रहती है उस पर हिंदू कवर चड़वा दें तो चालान कटेगा क्या बाई अगर I3S से आप ये जान सकते हो कि हमारी स्प्लेंडर एक्सटेक की जो बैटरी है वो लो है मतलब हो रही है या पूरी तरह से डड़ हो चुकी है गाड़ी 500 से अधिक देर के लिए गाड़ी I3S की वज़ए से बंद रहती है आइडल रहती है तो नमस्ते दोस्तों कैसो आप सभी तो यार यह अपन लोगों की बाइक आज ना भाई अपन लोग बाईक की बहुत सुरूरी चीज के बारे में बात करने वाले है ठीक है और जिसको लेके भाई आप लोग शिकायत भी कर रहे हो बोले हो कि भाई यह काम नहीं कर रहे है मतलब कि यह जो I3S बटन आप देखवा रहे हो ना यह मतलब अभी इस टाइम ओन है लेकिन ओन होने के बावजूद भी यह काम नहीं करता है मतलब कि काफी भाई दबाते हैं तो क्लेश दवाने पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो के दे रही है मतलब कि गड़वर क्या हो रही है I3S की वज़े से की बीएस सिक्स की जो इस प्लेंडर और एक्स्टैक की न्यू आया है डिजिटल मीटर वाली तो इसमें I3S प्रोपरली वर्क नहीं कर पा र रही है ठीक है थोड़ी बहुत डीटेल जान लेजें फिर बात करते हैं कि यह प्रोपरली वर्क क्यों नहीं करता है और गाड़ी इस से अगर बंद भी हो जाती है I3S की वज़े से तो स्टार्ट नहीं होती है ठीक है क्लेश दवाने पर भी स्टार्ट नहीं होती है I3S की जान लेजिए जो I3S लिखा है 3 इसका क्या मिनिंग है ठीक है 3S का मतलब यह है कि इसमें S है तीन बार लिखे हुए है यानि की 3S को डिनोट करता है तीन बार I का मतलब idle stop start system ठीक है इसका पूरा full name यह है आपको screen के भी दिखाई दे रहा हूँ है जान लीजिए दोस्तों कि यह जो I3S सिस्टम इसमें हमारे को दिया गया है यह काम कैसे करता है फिर बात करते हैं कि यह आखिर बंद की उपड़ जाती है I3S लुक on off होने पर भी इसके कोई फरक ने पड़ता है चालू की नहीं होता है ठीक है देखो I3S काम इस तरह से करता है देखो जैसे कि अब य इगनेशन on है ठीक है जब भी इगनेशन off रहता है इसको आप एक बार on करते हो तो इसमें देखो आपको स्किन पर दिख जाएगा कि क्या क्या डिनोट करता है इसको हर्श एक बार on off कर थोड़ी दिल रुक ठीक है और अभी जैसे ही देखो हर्श इसको ignition को on करेगा ना तो इसके मीटर पर यह जो इंडिकेटर है आई 3S वाला ठीक है तो यहां पर यह 2 सेकंड के लिए आई 3S जलेगा इसका क्या मतलब है इसका यह मतलब है कि आई 3S स्विच्च जो है आपका यह दिये गया है यह on है यह off नहीं है तो हश करके दिखा जा रहा इसको डिखो आई 3S जला यह 2 सेकंड के लिए मातर जलेगा इसका मतलब यह है यह on है अगर यह off होता तो यह जलता नहीं ठीक है जैसे इंजन भाई ट्रैफिक में बंद हो जाता है आई 3S की वज़ए से उसके बात यह लगातार भाई यह बिंक करता रहता है आपको स्किन पर सब कुछ दिख ज सकते हो कि हमारी स्प्लेंडर एक्सटेक की जो भाई बैटरी है वह लो है मतलब कि डाउन हो रही है यह पूरी तरह से डड हो चुकी है ठीक है इस चलिए तो दोस्तों अब अपने मेन पॉइंट पर बात करते हैं कि आप लोग जो भाई कमेंट करते हो ने कि आई 3S सिस्टम आने के बाब जूर भाई इंजन इतना हीट हो चुका है चूनी सकते लेकिन फिर भी आई 3S की वज़े से इंजन कट आफ नहीं करके दे रहा है ठीक है और यह दि किसी भाई का इंजन कट आफ हो भी जा रहा है मतलब आई 3S ऑन होने की वज़े से इंजन ट्रैफिक में कि आई 3S ऑन होने की वज़े से अगर गाड़ी बंद हो जाती है ठीक है मतलब की आई डल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम जो है इससे भई ऑन होने की वज़े से इंजन कट आफ हो जाता है ट्रैफिक में ठीक है तो आपको स्क्रीन पे साफ साफ लिखा हुए दिख जाहेगा क कि यदि गाड़ी 500 से अधिक देर के लिए गाड़ी आई 3S की वज़े से बंद रहती है आईडल मतलब की बंद रहती है तो आई 3S सिस्टम वर्क नहीं करेगा इसका क्या मतलब है 500 सेकंड मतलब एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं तो 500 सेकंड में आप निकाल लीजे कितने सीधा सीधा मतलब यह रिजल्ट यह निगल के आता है आप अगर कैलकुलेशन करोगी तो पता चलेगा कि 8 से 10 मिनट ठीक है मैं ज्यादा ही मिनट से बता दी है 8 से 10 मिनट तक अगर आई 3S की वज़े से ट्रैफिक में गाड़ी बंद रहती है मालों कि आप ट्रैफिक में फ काट उफ होए इंजिन आ i3S की वजह से और फिर आप कोशिश करोगे 8-10 मिनट बाद क्लिश से स्टार्ट करने की मतलब 8 मिनट माल लीज fulfills से आप स《स्टार्ट नहीं होने वानी है । यह सीधा सीधा आपको स्क्रिंट भाई लिखा देख चाहिए इसकी user manual में भी यही दिया गया है इसका रिजल्ट यही निकल के आता है कि 500 सेकंड तक अगर i3s की वज़े से गाड़ी बंद रहती है और इससे जाद टाइम हो जाता है तो आप क्लश से भाई इसको स्टार्ट नहीं कर पाऊगे फिर i3s सिस्टम का वर्क करने का कोई फायदा नहीं है य एक और बार आपको फिर से कंक्लूजन बताए देते हैं ठीक है कि i3s का भाई क्यू वर्क नहीं करता है आप प्रोब्लम मतलब कि बहुत टेंशन में आ जाते हो आप लोग कि भाई क्या दिक्कत नहीं हो रही है वहारा i3s को लेकर तो भाई बस वह यही है कि i3s की वज़े प्रिये सिस्टम के वर्क करने पर तो फिर आप अगर इस से ब्रेक मतलब सौरी भाई क्लेच लिवर से गाड़ी स्टार्ट करते हो तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाएगी यह बंद ही रहने वाली है क्योंकि टाइम आठ मिनट से कम ही समय सीमा दी गई है इसको क्लेच ल हो ठीक है साफ साफ लिखा इसकी यूजर मैनुल में कि आए थ्रीयस को आप ट्रैफिक में यूज कर सकते हो लेकिन उस कंडिशन में जब गाड़ी भाई आपको रोकनी पड़े लेकिन उस कंडिशन में आप इसको ट्रैफिक में आफ करके रहिएगा यह बहुत जरूरी है आफ करना भी इसको अगर आप मान लीजिए ट्रैफिक है और जिसमें भाई हर एक दू सेकंड के बाद आपको गाड़ी भाई आगे चलानी पड़ रही है मतलब कि ट्रैफिक को कम करने के लिए बार बार आपको भाई आगे बढ़ना पड़ रहा है पंद करना पड़ रहा ह तो इस कंडिशन में आपको यह जो आइथरिया है भाई इसको हमेशा आफ करके ही रखना है इसको उन नहीं करना है लेकिन अगर आपको कुछ जाद़ देर के लिए मतलब रुकते हो ठीक है तो उस समय के लिए आप इसे ओन भी रख सकते हैं तो यह कंडिशन रहती है भाई तो चलिए देखते हैं यह देखो इसे लिखना है नहीं आ रहा है भाई इसके और बता दीजे भाई सभी में सेम प्रोसेस रहने वाला है और भाई यह है कॉटम एक्टिक्स आई है बहुत अच्छी भाई तेंक यूब आपको अच्छी लगी भाई सर्वर अली है बोले भाई क्या है यह है भाई क्रिश्णा बाटल क्या भाई हम बाई में सिंगल रॉड लगाड लगाएं तो चालान हो गया क्या तो भाई मैं आपको सीधे सीधे बता देता हूं अगर आप भाई में सिंगल रॉड वाला भाई लगाड लगा आते तो इससे आपका चालान तो नहीं ह होनी चाहिए मतलब आपको पता चलना चाहिए कौन सी कंपनी की बाइक है कौन से मॉरेल की बाइक है ठीक है और यही बहुत क्रिश्णा भाई यह पूछते हैं कि भाई क्या बाईक के पीछे जो यह रैड लाइट रहती है उस पर हिंदू कवर चड़वा दें तो चालान कटे नाय लाइट वाइट रहती है ठीक है लेकिन नंबर प्लेट के साथ बिल्कुल छेड़ चाड़ मत करिए कभी छेट है ठीक है भई और भी भाई ब्यारे प्यारे कमें थैंक यू भाई टीएस आम रिक भाई आपने बेंगाल से में इतना ब्यारती है थैंक यू यह विशाल इंडिकेटर चाल हो जाता है और साइड वाला जलता है और पीछे वाला लेफ्ट साइड का जलता है कूल मिलाकर उल्टा फुल्टा जलता है मतलब इंडिकेटर ढंक से काम नहीं करता है उल्टा फुल्टा जलने लगता है तो भाई इसके बारे मैं आपको कमेंट बिल्कु इसमें इकुमोड कैसे करोगे इसमें करोगे और यह करमवीर और यह अपटेट अड्स यह क्या हैं ताहिर हुसायन कनेक्ट नहीं हो रहा है ब्लुटूथ भाई थेंक्यू तरण भाई यह रितेश राजब्यारी यह आपकी इस्प्लेंडर एक्स्टेक कितना मैलज्ज देती ह ठीक है कोई ऐसी वो नहीं है कि मालेज अच्छा नहीं देगे भाई टेल पती लगवाओ वीडियो चाहिए हाँ भाई वो चरूर आएगी डर के महाँ जरूर आएगी आप चिंता मत कीजिए भाई बेकार क्वालिटी बता रहे हैं भाई ये प्राइस कौन है भाई ठीक है आप और कमेंट्स करो और भी भी देखने हैं मज़ा आएगा ठीक है अच्छ इच्छ भाई नहीं करा करें और भाई आज बस यह हमने देखा कि आप लोगों की प्रॉब्लम देना भाई 3S भाई 3S की मतलब वजह से बाइक बंद भी हो जाती है तो स्टार्ट नहीं हो पाती भाई और कोई प्रॉब्लम है जैसे इसको लेकर अभी एक भाई कामने कमेंट देता बोले हैं भी साइड वाला इंडिकेटर अगर राइट वाला इंडिकेटर चालू कर रहे हैं तो लेफ्ट वाला चालू हो जा रहा है और लेफ्ट वाला इंडिकेटर चालू कर रहे है त तक तक के लिए, बाइ